तो अभी हम हैं हरिद्वार में और ये जगह है हरिद्वार शहर यानी हर की पौड़ी से लगभग सात किलोमीटर दूर दक्ष प्रजापति जी का मंदिर और यह विश्व का इकलौता दक्ष प्रजापति का मंदिर है। और दक्ष प्रजापति कौन थे? श्री सृष्टि के निर्माता ब्रह्मा, त्रिदेवों में एक ब्रह्मा जी के पुत्र दक्ष प्रजापति जी का मंदिर। और ये जो मूर्ति आपको दिख रही है, शिव जी सती को गोद में लिए हुए हैं और ये उस समय का दृश्य कहा जा सकता है जब सती, माता सती ने अग्निकुंड में कूदकर अपनी जान दी थी। तो और इसके बाद जो शिव जी ने उनका जो शरीर था, माता का शरीर था, उसे उठाकर जो तांडव किया था पूरे ब्रह्मांड में, तो वो कहीं ना कहीं वो सीन इस मूर्ति के माध्यम से दर्शाने की कोशिश की गई है। तो ये वो मंदिर है दक्ष प्रजापति जी का मंदिर, जो सामने आपका सबसे बड़ा जो वो दिख रहा है मंदिर, वही है। और वहीं वो हवन कुंड भी है जहाँ पर माता जी ने, माता सती ने कूद कर अपनी प्राण त्यागे थे। तो ये वाकया ये हुआ था जब दक्ष प्रजापति जी ने समस्त ब्रह्मांड के देवी देवताओं को बुलाया था महायज्ञ में और इकलौते भगवान शिव जी को उन्होंने निमंत्रण नहीं दिया था, क्योंकि शिव जी से उनका जो एक छत्तीस का आंकड़ा चलता था, इसलिए उन्होंने अपमान भी किया था, क्योंकि उनकी पुत्री जो थी वो भगवान शिव के प्रेम में थी और वो उनसे ही शादी करना चाहती थी, क्योंकि जो भी पहले से वो तय था माता सती का जन्म ही शिव से मिलन के लिए हुआ था, तो वो जो था दक्ष प्रजापति नहीं चाहते थे। तो इसके बाद जो उन्होंने जो भी यज्ञ का आह्वान किया था उसमें शिव जी को नहीं बुलाया था। तो वहीं माता सती भी गई थी और उनकी सभी बहनें भी गई थी, सभी देवता भी गए थे, लेकिन सती जी के आह्वान पर भोले बाबा उस यज्ञ में आते हैं। लेकिन यज्ञ में आने के बाद ये ये देख सकते हैं माता गंगा, ये मंदिर से सटा ही हुआ है, ये माता गंगा जी मंदिर के जस्ट बैक साइड में। तो जैसे भोले बाबा वहाँ पे पहुँचते हैं तो दक्ष प्रजापति जी हैं जो उन्होंने भोले बाबा का अपमान किया। तो ये कहीं ना कहीं अपने मायके में माता सती अपने पति का अपमान नहीं सह पाई और कूद कर वही अग्निकुंड में उन्होंने जान दे दी थी। तो इसके बाद जो भोले बाबा का जो विकराल रूप था, उन्होंने तुरंत दक्ष प्रजापति का वध किया और जो देवी सती का जो पार्थिव शरीर था उसे लेकर पूरे ब्रह्मांड में उन्होंने विचरण किया एक संन्यासी की तरह ये। तो उसके बाद विष्णु जी ने ये देखिए सती माँ का जन्म स्थान, प्राचीन शीतला माता मंदिर। तो यही वो स्थान है जहाँ पे माता सती का जन्म हुआ था। ये देख सकते हैं हमारी माता सती का ये भव्य रूप का दर्शन कर सकते हैं। तो इसके बाद जो उनके उन्होंने जब शरीर को लेके वो भ्रमण कर रहे थे, जो क्या काफ़ी विकराल रूप था शिव जी का। तो इसके बाद विष्णु जी ने सोचा कि अब कैसे जो संतुलन कैसे चलेगा, सृष्टि का संतुलन कैसे होगा। तो विष्णु जी ने अपने सुदर्शन चक्र से आ, उनके जो शरीर के खंड खंड किए थे, जो बावन टुकड़े हुए थे, वही जाकर बावन टुकड़े बहुत सारे स्थानों पे गिरे, वही जाकर शक्ति पीठ कहलाया। तो आप बहुत सारे मंदिर है इस प्रांगण में। और एक और चीज़ ये सबसे अच्छी देखने को मिली इस मंदिर में कि उत्तराखंड सरकार ने इस मंदिर में ड्रेस कोड का वो अलाउ किया है कि आप छोटे कपड़े पहन के नहीं जा सकते हैं, विशेष करके महिलाओं के ऊपर आप जीन्स वगैरह इन सब चीज़ों के जो भड़काऊ ड्रेसेज है वो पहनकर कहीं ना कहीं मंदिर नहीं जा सकते हैं। और क्यों जाए भी क्यों, क्योंकि मंदिर आस्था का जगह है और यहाँ कोई मॉडलिंग करने आप तो आ नहीं रहे हैं, और आस्था की जगह पे आपको एक सभ्य जो कपड़े होते हैं वो ही पहनने चाहिए। तो एक और मंदिर है और ये भी मंदिर बहुत ही खूबसूरत है। आप देखिए अंदर का मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए। तो बहुत सारे मंदिर हैं और आप अगर आप कुछ कुछ मूर्तियाँ वगैरह खरीदना चाहते हैं, यहाँ से कुछ ले जाना चाहते हैं, तो वो चीज़ भी आपको मिलेगी। महाकाली मंदिर, मनकामेश्वर मंदिर, तो ऐसे ऐसे बहुत सारे देवी देवताओं की मूर्तियाँ थी वहाँ पे।
श्री दक्षेश्वर महादेव जी।
ये गली है, उस गली से हम आगे की ओर बढ़ रहे हैं मंदिर की तरफ।
और एक अच्छी बात है, यहाँ पे महिलाओं के लिए ड्रेस कोड है और आप वेस्टर्न कपड़े पहन के इस मंदिर में नहीं आ सकते हैं।
बहुत ही प्राचीन मंदिर है ये और डेवलपमेंट भी अच्छा हुआ है इस मंदिर में।
तो एक अच्छी चीज़ है, स्कर्ट्स वगैरह अलाउड नहीं है इस मंदिर में घुसने के लिए।
और जो भी हरिद्वार आते हैं एक बार इस मंदिर में ज़रूर आते हैं।
ये जो मेन मंदिर है, ये देखिए कितना प्यारा मंदिर है।
यही है मुख्य मंदिर, श्री दक्ष प्रजापति मंदिर। और एक और इसके बगल में भी मंदिर है, ये भी बहुत खूबसूरत मंदिर है। इसके अंदर का भी सीन हम आपको दिखाएंगे।
है ना?
ये देखिए कितनी आ, कितनी सुंदर सुंदर मूर्तियाँ इसमें, सभी भगवान सभी देवी देवताओं की मूर्तियाँ यहाँ पर है। और सबसे बेहतरीन चीज़ यहाँ की नक्काशी, जो अंदर का जो नक्काशी है, ये हमारे बाल गोपाल श्री कृष्ण जी को लोग झूला झुला रहे हैं, तो वो चीज़ भी है यहाँ पर। तो अपना इसकी रूफ वगैरह की जो नक्काशी है, डिज़ाइन है, वो देख सकते हैं कितनी भव्य डिज़ाइन है। और मंदिर की शैली भी एक जो उत्तराखंड के मंदिर जो विशेषकर जो शैली में बनाई जाती है, उस शैली में इस मंदिर का भी निर्माण हुआ है, दोनों मंदिर का।